नमस्कार दोस्तों, तो कैसे आप लोग। तो आप में से बहुत लोग मुझसे पूछ रहे थे कि बेस्ट स्मार्टफोन अंडर रुपीज़ 15,000 का लिस्ट कहाँ गया ये नवंबर महीने का। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ कि 10 से 15,000 के अंदर अगर आपका बजट है और अगर आप आज के दिन में कोई स्मार्टफोन लेना चाहते तो आपको कौन सा लेना चाहिए। और हर बार की तरह मैं इस वीडियो में जो जो भी स्मार्टफोन के बारे में बताऊंगा हर एक का बेस्ट बाई लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा। अगर आपको वो स्मार्टफोन पसंद है तो उसमें क्लिक करके आप खरीद सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई बात खबर। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप gadget world चैनल पर नए हैं और ऐसे वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो gadget world चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो पहले हम देखते हैं 10,000 में दरअसल कौन सा स्मार्टफोन सबसे बेहतर है। तो अगर आपका बजट है 10,000 रुपए तो आपके लिए एक ही स्मार्टफोन अवेलेबल है जिसका नाम है Redmi 9 Prime, जो कि ऑलवेज अवेलेबल है। इसमें आपको मिलेगा 6.5 inch full HD plus display, Helio G80 processor, 13, 8, 5 और 2 मेगापिक्सल का back camera, 8 megapixel front camera, 4 GB RAM, 64 GB memory, 5020 mAh battery और प्राइस है 10,000 रुपए। अगर आपका बजट है 10,500 रुपए तो आपके लिए एक ही स्मार्टफोन अवेलेबल है, उसका नाम है NARZO 20। इसमें आपको मिलेगा 6.5 inch HD plus display, Helio G85 processor, 48, 8 और 2 मेगापिक्सल का back camera, 8 megapixel front camera, 4 GB RAM, 64 GB memory, 6000 mAh battery और प्राइस है 10,500 रुपए। तो अगर आपका बजट है 11,000 रुपए तो मेरे पास आपके लिए टोटल 3 चॉइस है, लेकिन उसमें से जो सबसे बेहतर ऑप्शन वो है दरअसल MICROMAX IN NOTE 1। इसमें आपको मिलेगा 6.67 inch full HD plus display, Helio G85 processor, 48, 5, 2 और 2 मेगापिक्सल का बैक कैमरा, 16 मेगापिक्सल का front camera, 4 GB RAM, 64 GB memory और 5000 mAh battery. और मेरे ख्याल से 11,000 में यही सबसे कंप्लीट स्मार्टफोन है। अगर आपको माइक्रोमैक्स का फोन नहीं लेना है तो आपके लिए जो सेकंड ऑप्शन वो है दरअसल POCO M2, जो कि और कुछ भी नहीं, ये जो Redmi 9 Prime मैंने बताया उसका 6 GB 64 GB variant, जिसका प्राइस है 11,000 रुपए। अगर आपका बजट है 11,500 रुपए तो आपके लिए टोटल एक ही ऑप्शन है, उसका नाम है NARZO 20 का 4 GB 120 GB variant. तो अब हम देखेंगे 12,000 रुपए में कौन कौन से स्मार्टफोन है। तो 12,000 रुपए अगर आपका प्राइस है तो मेरे ख्याल से आपके लिए एक स्मार्टफोन एकदम कंप्लीट पैकेज होगा, जो कि है Realme 7i। क्योंकि 12,000 रुपए के अंदर ये एक लौता ऐसा स्मार्टफोन है जिसमें आपको 64 मेगापिक्सल मेन सेंसर मिलेगा। मतलब इसमें आपको 64, 8, 2 और 2 मेगापिक्सल का back camera, 16 megapixel front camera, 6.5 inch HD plus display, Snapdragon 662 processor, 4 GB RAM, 64 GB memory और 5000 mAh battery मिलेगा। इसके अलावा आपके लिए एक और ऑप्शन है, वो है दरअसल Redmi Note 9, जिसमें आपको मिलेगा 6.5 inch full HD plus display, Helio G85 processor, 48, 8, 2 और 2 मेगापिक्सल का back camera, 13 megapixel front camera, 4 GB RAM, 64 GB memory और 5000 mAh battery. 12,000 रुपए में आपके लिए दो और ऑप्शन है, वो है दरअसल NARZO 10, जिसमें आपको मिलेगा 6.5 inch HD+ display, Helio G80 processor, 48 8 2 और 2 मेगापिक्सल का back camera, 16 megapixel front camera, 4 GB RAM, 120 GB memory और बैटरी है 5000 mAh। और 12,000 रुपये में जो आखिरी ऑप्शन वो है दरअसल Redmi 9 Prime का 4 GB 120 GB variant. अगर आपका बजट है 12,500 रुपये तो आपके लिए एक ही ऑप्शन है, वो है दरअसल MicroMax in Note 1 का 4 GB 120 GB variant. अब हम देखेंगे 13,000 रुपये में क्या क्या हमें मिलता है। तो 13,000 रुपये अगर आपका बजट है तो मेरे ख्याल से आपके लिए एक ही स्मार्टफोन सबसे बेहतर होगा, वो है दरअसल Realme 6, जिसमें आपको मिलता है 6.5 inch full HD plus display, Helio G90T processor, 64 8 2 और 2 मेगापिक्सल का बैक कैमरा, 16 मेगापिक्सल का front camera, 6 GB RAM, 64 GB memory, 4300 mAh battery और प्राइस है 13,000 रुपये। और वैसे हर एक स्मार्टफोन की तरह इसका भी प्राइस मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, अगर आपको पसंद है तो आप उसमें क्लिक करके खरीद सकते हैं। वैसे मैं अपने तरफ से आपको रिकमेंड करूंगा कि Realme 6 13,000 रुपये में आपको जरूर लेना चाहिए, क्योंकि ये जो 6 GB 64 GB variant इस प्राइस रेंज में एकदम कंप्लीट पैकेज आपको मिलता है। तो 13,000 रुपये में जो सेकंड ऑप्शन वो है दरअसल Redmi Note 9 Pro, जिसमें आपको मिलता है 6.67 inch full HD plus display, Snapdragon 720G processor, 48 8 5 और 2 मेगापिक्सल का back camera, 16 megapixel front camera, 4 GB RAM, 64 GB memory और 5020 mAh battery. और 13,000 रुपये में जो थर्ड ऑप्शन है वो है दरअसल Realme 7i, जिसमें आपको मिलता है 6.5 inch HD plus display, Snapdragon 662 processor, 64 8 2 और 2 मेगापिक्सल का back camera, 16 megapixel front camera, 4 GB RAM, 120 GB memory और 5000 mAh battery. 13,500 रुपये में आपके लिए एक ही ऑप्शन है, वो है दरअसल Redmi Note 9 का 4 GB 120 GB variant. तो अब हम देखते हैं 14,000 रुपये में आपके लिए क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल है। तो 14,000 रुपये में आपके लिए एक ही ऑप्शन सबसे बेहतर है, वो है दरअसल Redmi Note 9 Pro का 4 GB 120 GB variant. तो अब हम देखेंगे 15,000 रुपये में आपके लिए कौन कौन से बढ़िया स्मार्टफोन है। तो 15,000 रुपये में मेरे ख्याल से आपके लिए जो एक ऑप्शन सबसे बेहतर होगा वो है दरअसल Realme 7, क्योंकि इसमें आपको मिलता है 6.5 inch full HD plus display, Helio G95 processor, 64 8 2 और 2 मेगापिक्सल का back camera, 16 megapixel front camera, 6 GB RAM, 64 GB memory, 5000 mAh battery और प्राइस है 15,000 रुपये। और 15,000 में इसके अलावा जो बाकी दो ऑप्शन है वो है दरअसल Poco M2 Pro। Poco M2 Pro दरअसल कुछ भी नहीं, जो Redmi Note 9 Pro launch हुआ था उसका ही 6 GB 64 GB variant है। और जो फाइनल वेरिएंट वो है दरअसल Redmi Note 9 का 6 GB 120 GB variant. तो 15,000 रुपए अगर आपका बजट है 2020 के नवंबर महीने पे 10 से 15,000 के बीच में यही सारे स्मार्टफोन अलग अलग प्राइस रेंज में सबसे बेहतर है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक चीज कहना चाहूंगा, आपने देखा होगा रिसेंटली माइक्रोमैक्स ने जो दो स्मार्टफोन लॉन्च किया है वो स्मार्टफोन जो चाइनीज कंपनी है उसे स्पेसिफिकेशन और सॉफ्टवेयर के मामले में डिफीट कर देता है। और मुझे ये न्यूज मिला है कि अगले 2 या फिर 2.5 महीने के अंदर 15,000 के आसपास या फिर 15,000 के नीचे माइक्रोमैक्स कोई ऐसा स्मार्टफोन लॉन्च करेगा जो कि Realme 6, Realme 7, Redmi Note 9, Redmi Note 9 Pro या फिर Poco M2 Pro जैसे सभी स्मार्टफोन को डिफीट कर देगा स्पेसिफिकेशन और सॉफ्टवेयर के मामले में। तो इसीलिए मैं आपसे रिकमेंड करना चाहूंगा, तो अगर आपको कोई अभी स्मार्टफोन चाहिए तो ऑब्वियसली इस लिस्ट में से तो जरूर ले सकते, लेकिन अगर आप 2-2.5 महीने थोड़ा सा वेट कर सकते तो मेरे ख्याल से आपको माइक्रोमैक्स के उस 15,000 के आसपास के स्मार्टफोन के लिए वेट करना चाहिए या फिर Redmi Note 10 के लिए वेट करना चाहिए जिसका प्राइस होगा 13 से 14,000 के बीच में। तो आज का वीडियो तक, उम्मीद है 10 से 15,000 के बीच में ये जो मैंने सिलेक्शन बनाया ये आपको पसंद आया होगा। वैसे आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए इसके बाद आप और कौन कौन से प्राइस रेंज के अंदर स्मार्टफोन लिस्ट देखना चाहते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो जरूर बनाऊंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.